तो दोस्तों, आज सितंबर की तेरह तारीख है और आज का जो ये वीडियो है, ये बहुत ही खूबसूरत सी इंडोर पाम की एक वैरायटी पर है। अगर आप अपने ऑफिस में या इंडोर ड्राइंग रूम में कोई अच्छा पाम का पौधा ग्रो करना चाहते हैं तो ये जो वैरायटी आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, ये फेवरेबल या परफेक्ट वैरायटी है। अगर नाम की बात करूँ तो इस पौधे को नर्सरीज पर बहुत से नामों से जाना जाता है। एक तो इसको चमन डोरिया पाम बोलते हैं, इसको पार्लर पाम बोलते हैं, दूसरा इसको टेबल पाम के नाम से भी जाना जाता है। इस वैरायटी में दो तरह की पौधे रहते हैं। एक तो इसकी ये जो आप देख रहे हैं, ये पार्लर पाम की ड्वार्फ वाली वैरायटी है, दूसरे इसमें थोड़ी सी बड़ी वाली वैरायटी रहती है, उसकी जो हाइट है बड़ी रहती है। लेकिन ये जो आप प्लांट देख रहे हैं, इसको, इस पार्लर पाम की हाइट जो रहती है वो लगभग एक से डेढ़ फीट की, तो बहुत ज़्यादा हाइट में ये प्लांट नहीं जाता और छोटे गमले में इस तरह से देखिए, मैंने इस पौधे को आठ इंच के गमले में कुछ एक साल पहले ग्रो किया था, तो छोटे गमले में ये ईजिली ग्रो कर जाता है। आज से एक साल पहले नर्सरी से इस प्लांट का मैं इस तरह से एक छोटा सा पौधा लेकर आया था, जिसको मैंने आठ इंच के गमले में ग्रो कर दिया। अगर मिट्टी की बात करूं तो मिट्टी के लिए मैंने यहाँ पर एक हिस्सा खाद, एक हिस्सा मिट्टी, एक हिस्सा कोकोपीट और एक हिस्सा सैंडी, सैंड कह सकता हूँ, रेत का कह सकता हूँ, रेत का इस्तेमाल किया। तो इस तरह से चार हिस्सों में इसकी जो मिट्टी है वो तैयार की थी। अगर प्राइस रेंज की बात करूं तो प्राइजेस जो है वो nursery to nursery, area to area depend करते हैं। मुझे उस समय पर एक साल पहले इसका जो छोटा प्लांट है, क्योंकि ये मिनिएचर या ड्वार्फ वाली वैरायटी है, इसका जो छोटा प्लांट है लगभग दो सौ रुपये की रेंज में मिला था, तो थोड़ा सा कॉस्टली कह सकता हूँ। लेकिन ये पौधा जो है हर नर्सरी पर अवेलेबल नहीं रहता। नॉर्मली इसकी थोड़ी सी जो बड़ी वाली वैरायटी रहती है, जो थोड़े बड़े शेप में रेडी होती है, उसके पौधे आपको इजीली नर्सरीज पर दिखाई देंगे और उनका जो प्राइस है वो सेवेंटी एटी रुपीज़ रहता है। तो ये ड्वार्फ वैरायटी थोड़ी सी कॉस्टली रहती है उससे। अच्छी ग्रोथ के लिए इन प्लांट्स को ब्राइट लाइट चाहिए होती है। अगर आप इनको इंडोर भी प्लेस कर रहे हैं तो वीकली एक बार आप इन पौधों को, वीकेंड्स पर कह सकता हूं कि एक बार आप इन पौधों को बाहर की तरफ लेकर आइए, इनको थोड़ा सा अच्छी जो ब्राइट लाइट है वो ज़रूर दीजिए, जिससे ये पौधे अपना फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस अच्छे से कर सकें और अपनी ग्रोथ को इम्प्रूव कर सकें। अगर आप इनको इंडोर प्लेस करते हैं तो इनकी मिट्टी बहुत ज़्यादा गीली नहीं रहनी चाहिए, थोड़ी सी ड्राई सॉइल टाइप, जब मिट्टी ऊपर से थोड़ी सी सूखी हुई दिखाई दे तब आप इन प्लांट्स को पानी दीजिए। रोज़ाना पानी देना इन प्लांट्स का रूट रॉट का एक कारण बन सकता है। अरिका पाम की तरह ही इन प्लांट्स में एक जो कॉमन प्रॉब्लम निकल कर आती है वो आती है एक तो इनकी जो टिप्स हैं लीव्स की, इस तरह से देखिए ये थोड़ी ब्लैकिश या ब्राउन रहती हैं। दूसरा इस तरह से इनके ऊपर स्पॉट्स बनते हैं।
तो इसके दो तीन बड़े रीज़न रहते हैं। एक तो इनमें पोटेशियम की अगर डेफिशिएंसी रहेगी तब भी इनकी लीव्स पर स्पॉट्स बनते हैं। दूसरा, अगर इनके पानी इनकी पत्तियों पर ज़्यादा देर खड़ा रहेगा तब भी बहुत बार इनकी लीव्स पर जो है वो स्पॉट्स बनने लगते हैं, जो कि फंगस के स्पॉट्स रहते हैं। तो इसलिए टाइम टू टाइम इन पौधों को पोटेशियम रिच fertilizer फीड करना, दूसरा इनको फंगीसाइड का स्प्रे करना, तो ये दो काम बहुत ज़्यादा ज़रूरी रहते हैं इनकी अच्छी ग्रोथ के लिए। मल्टीप्लाई इन प्लांट्स को या इनकी प्रोपगेशन कह सकता हूँ इन प्लांट्स की, जब ये पॉट पूरी तरह से फिल हो जाते हैं, इनके ये बेबी प्लांट्स कह सकता हूँ, ये जो प्लांट्स इनकी मेजर या मदर प्लांट्स के साथ में ग्रो करते हैं, तो इस तरह से इनको सेपरेट करके की जाती है। इन पौधों को रिपॉटिंग के साथ टाइम जो है वो सेम अरिका पाम की तरह सेपरेट किया जाता है और उससे नए पौधे तैयार किए जाते हैं। इस तरह से इन पौधों की जो प्रोपगेशन है वो की जाती है। दूसरा जो एक और बात इनमें खास रहती है वो ये कि बार बार रिपॉटिंग इस तरह के जो पौधे रहते हैं इनको पसंद नहीं रहती। इनको आप दो से तीन साल में या चार साल में एक ही बार रिपोर्ट कीजिए, जब आपका पौधा पूरी तरह से रूट बाउंड दिखने लगे, उस कंडीशन में आने पर ही आप इन प्लांट्स को रिपोर्ट कीजिए। बार बार रिपोर्ट करने से कई बार ये पौधे स्टेबल नहीं हो पाते और मरने लगते हैं। दूसरे सभी पाम की वैरायटीज़ की तरह इन पौधों का भी समर सीजन जो रहता है वो ग्रोइंग सीजन रहता है और सर्दी का मौसम, जब ज़्यादा सर्दी का मौसम रहता है तब इनका रेस्ट या डोरमेंसी का समय रहता है। उस समय पर इन प्लांट्स को रिपोर्ट करना या फिर इनको फर्टिलाइज करना सही नहीं रहता। तो आज इस पौधे को मैं फर्टिलाइज करूंगा क्योंकि बहुत जल्द जो है वो विंटर की स्टार्टिंग भी हो जाएगी। अभी जो है वो मानसून का टाइम बस अपने ख़त्म होने पर है। fertilizer के तौर पर आज इनको मैं होममेड या किचन fertilizer कह सकता हूँ, जो किचन से वेस्ट रहता है वो fertilizer फीड करने वाला हूँ, जो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट fertilizer है। इन प्लांट्स को अच्छी ग्रोथ के लिए हाई नाइट्रोजन, हाई पोटेशियम चाहिए होता है और साथ में कुछ एक माइक्रो न्यूट्रिएंट्स। बहुत ज़्यादा फॉस्फोरस की इन पौधों को ज़रूरत नहीं रहती, ज़्यादा फॉस्फोरस से इनकी जो ग्रोथ है थोड़ी सी कम रहती है। इसलिए आप ऐसा fertilizer फीड कीजिए जो two is to one is to two की रेशो में रहे, दो हिस्से नाइट्रोजन, एक हिस्सा फॉस्फोरस और दो हिस्से पोटेशियम। नाइट्रोजन और माइक्रो न्यूट्रिएंट के तौर पर आज इस पौधे को जो है वो मैं इस तरह से कुछ चाय की पत्ती जो रहती है, टी लीफ रहती है, ये फ्रेश चाय की पत्ती, आप चाहें तो यूज्ड चाय की पत्ती भी यूज़ कर सकते हैं। इसका इस तरह से देखिए एक छोटा चम्मच जो रहता है जिसको अमूमन आप एक कप या डेढ़ कप चाय बनाने के लिए यूज़ करते हैं, तो इस तरह से इसके गमले में डाल दीजिए। पोटेशियम और फॉस्फोरस के लिए आप इस तरह से जो केले के छिलके रहते हैं इनको आप सुखा लीजिए, ड्राई करके आप इनकी मिट्टी में ऐड कर दीजिए। इसके अंदर हल्की क्वांटिटी में फॉस्फोरस और अच्छी क्वांटिटी के अंदर जो रहता है वो पोटेशियम रहता है। तो इफ़ेक्टिव सोर्स ऑफ जो पोटेशियम है या fertilizer कह सकता हूँ, ये बहुत बढ़िया सोर्स रहते हैं और बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट रहते हैं।
अभी के लिए मेरे पास जो पोटेशियम का जो कह सकता हूँ केले के छिलकों का जो ड्राई फॉर्म है वो अवेलेबल नहीं है, लेकिन इसका जो मैंने लिक्विड fertilizer कुछ समय पहले रेडी किया था वो मेरे पास रेडी है। तो इसी fertilizer को आज मैं फीड करने वाला हूँ। इसको आप चाहें तो डाइल्यूट करके भी फीड कर सकते हैं या फिर इस तरह से डायरेक्ट सॉइल के अंदर। तो इस तरह से इसका 300 से 400 एमएल अपने गमले के साइज़ के अकॉर्डिंग आप इस तरह से फीड कीजिएगा पौधे को, आपको रिजल्ट बहुत ही अच्छा देखने को मिलेगा। अगर रिपीट fertilizer की बात करूं तो आप इन पौधों को इस तरह से जो fertilizer है वो मंथली एक बार दीजिए तो वो सफिशिएंट रहता है। तो बस दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। जल्द ही मिलते हैं किसी और नए टॉपिक के साथ, किसी और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye, happy gardening, take care.